हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। मैं mukesh kumar, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज से स्टार्ट होने जा रहा है BIHAR STET, और BIHAR STET का आज सामाजिक विज्ञान का अर्थशास्त्र टेस्ट नंबर दो, टेस्ट नंबर एक हो चुका है। तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए और टेस्ट नंबर वन को आप दे दीजिए, है ना। आज होगा टेस्ट नंबर दो ECONOMICS यानी अर्थशास्त्र, और ये क्लास नाइन्थ एंड क्लास टेंथ से लिया गया है, तो और BIHAR TEXT BOOK से लिया गया है। तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सामाजिक विज्ञान अर्थशास्त्र। और अगर अर्थशास्त्र के अलावे भी अगर आप टेस्ट देना चाहते हैं, जैसे GEOGRAPHY है, पॉलिटी है, हिस्ट्री है, तो वो भी आपको कराया गया है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा क्रम से, आप आराम से टेस्ट दे सकते हैं। चलिए आज हम लोग देखते हैं ECONOMICS का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत उपभोक्ताओं को उपभोक्ताओं के अपील सुनने का अधिकार है। यानी उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत जो उपभोक्ता का अपील है वो कौन सुनेगा? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी राज्य आयोग और राष्ट्रीय आयोग दोनों सुनेगा। तो इसका आंसर क्या हो गया आपका सी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं आपका सेकेंड नंबर। सेकेंड प्रश्न है कि भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? आपका बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है। तो दो का क्या हो जाएगा आपका आंसर? चौबीस दिसंबर को, है ना। चौबीस दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो गया आपका डी नंबर। और दोस्तों हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ subscribe कर ले और बेल आइकन प्रेस कर ले, क्योंकि इसी प्रकार से आपको टेस्ट कराया जाएगा ECONOMICS का, GEOGRAPHY का, पॉलिटी का, हिस्ट्री का। तो आप जरूर subscribe कर ले ताकि आपको वीडियो मिलता रहे। चलिए तीसरा प्रश्न है कि उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है, है ना। उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, यानी पंद्रह मार्च को उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। आंसर हो गया ए। नेक्स्ट प्रश्न है आपका चार नंबर। चार है कि किसी वस्तु या सेवा का मूल्य बीस लाख से अधिक तथा एक करोड़ से कम है तो उपभोक्ता कहाँ शिकायत करेगा? अगर बीस लाख से अधिक और एक करोड़ से कम है तो कहाँ शिकायत करेगा? तो चार का आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों बी नंबर, राज्य आयोग में। कहाँ शिकायत करेगा? तो राज्य आयोग में। आंसर हो गया आपका बी।
अगला प्रश्न है पाँच नंबर, पाँच नंबर प्रश्न है कि भारत सरकार ने सूचना का अधिकार कब पारित किया, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि सूचना का अधिकार कब पारित किया गया था, तो आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी 2005। देखिए आप पूरा डेट याद रखें, पूरा डेट है बारह मई 2005 ईस्वी को सूचना का अधिकार पारित किया गया था। आंसर हो गया आपका सी। तो पूरा डेट याद रखें, आपको एग्जाम में पूरा डेट कभी-कभी दे दिया जाता है। तो हो गया 12 मई 2005। अगला प्रश्न है सिक्स नंबर, सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है ना, किस प्रकार का अधिकार है सूचना का अधिकार, तो आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी वैधानिक अधिकार। आंसर क्या हो गया, सी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं आपका सेवन नंबर, उपभोक्ता जागरण के लिए सरकार का सबसे प्रचलित नारा क्या है? उपभोक्ता जागरण के लिए सबसे प्रचलित नारा क्या है? तो क्या हो जाएगा सेवन का दोस्तों, सेवन का हो जाएगा आपका ए नंबर, जागो ग्राहक जागो, है ना। आप लोग देखे भी होंगे, सुने भी होंगे, जागो ग्राहक जागो क्या है, उपभोक्ता जागरण के लिए सबसे प्रचलित नारा है। आंसर हो गया आपका ए। नेक्स्ट प्रश्न है आपका आठ नंबर, महा भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित किया गया? तो मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम जो पारित किया गया, आठ का आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया। आंसर क्या हो गया, सी। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए नाइन नंबर, वैश्वीकरण को प्रोत्साहित करने वाले कारकों में कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, है ना। तो कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, आठ का क्या हो जाएगा दोस्तों, सॉरी सॉरी नाइन का क्या हो जाएगा आपका आंसर, नाइन का हो जाएगा सी नंबर, यानी सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का विकास। ठीक है, आंसर क्या हो गया, सी। चलिए अगला प्रश्न है दस नंबर। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करें, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो जरूर सब्सक्राइब करें, और लास्ट में कमेंट जरूर करिएगा, और कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा और आप सभी का कितना कितना मार्क्स आया है। चलिए दस नंबर आपका जवाब दे, बहु बहुराष्ट्रीय निगमों द्वारा दूसरे देशों में निवेश का सबसे सामान्य तरीका क्या है? तो सबसे सामान्य तरीका क्या है, दस का क्या हो जाएगा आपका आंसर, बी नंबर, यानी स्थानीय कंपनियों को खरीद लेना, है ना। इसका आंसर क्या हो गया, स्थानीय कंपनी को खरीद लेना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका ग्यारह, ग्यारह नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? तो निम्न में से कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? ऑप्शन ए है फोर्ड मोटर्स, है ना, और बी है कोका कोला, सी है सैमसंग, डी है इनमें से सभी। तो क्या हो जाएगा इसका, इनमें से सभी, यानी डी नंबर सभी बहुराष्ट्रीय कंपनी है। अगला प्रश्न है आपका बारह नंबर, वैश्वीकरण का उद्देश्य है। वैश्वीकरण का उद्देश्य क्या है? तो बारह का क्या हो जाएगा दोस्तों आपका डी नंबर, यानी इनमें से सभी वैश्वीकरण का उद्देश्य है। तो वस्तुओं का मुक्त प्रवाह, पूंजी का मुक्त प्रवाह और प्रौद्योगिकी का मुक्त प्रवाह वैश्वीकरण का उद्देश्य है। आंसर क्या हो गया? डी। अगला प्रश्न देखिए तेरह नंबर, तेरह नंबर प्रश्न है, जवाहर रोजगार योजना कब शुरू किया गया, है ना। जवाहर रोजगार योजना कब शुरू किया गया? देखिए ऑप्शन ए यहाँ आ गया है, तो तेरह का आंसर आपका हो जाएगा बी नंबर, यानी जवाहर रोजगार योजना जो शुरू किया गया था, पूरा डेट याद रखिए एक अप्रैल, ठीक है, एक अप्रैल उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को, ठीक है, जवाहर रोजगार योजना। तो आप पूरा डेट याद रखें ताकि आपको एग्जाम में कंफ्यूजन न हो। अगला प्रश्न देखिए चौदह नंबर कि आर्थिक विकास के मुख्य रूप से कितने क्षेत्र हैं? आर्थिक विकास के कितने क्षेत्र हैं? तो तीन क्षेत्र हैं। आर्थिक विकास के कितने क्षेत्र हैं दोस्तों? तीन क्षेत्र हैं। तो इसका आंसर हो गया बी। अगला प्रश्न है आपका पंद्रह नंबर कि भारत सरकार ने किस प्रकार की शिक्षा को मौलिक अधिकार घोषित कर दिया है? तो भारत सरकार ने मौलिक अधिकार जो घोषित किया है शिक्षा को, वो है प्रारंभिक शिक्षा, यानी छः से चौदह वर्ष के बच्चों, सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाए। ये अनुच्छेद कितने के तहत किया गया है? तो इक्कीस के एक के तहत किया गया है। तो ये पूरी बातें आप याद रखें जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसका आंसर क्या हो गया आपका ए नंबर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं सोलह नंबर। सोलह प्रश्न है कि भारत को किस उद्योग के क्षेत्र में अधिक सफलता मिली है? तो कौन सा उद्योग है जिसमें अधिक सफलता मिली है? तो क्या हो जाएगा? कंप्यूटर हार्डवेयर और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, तो दोनों में भारत को अधिक सफलता मिली है। आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट प्रश्न है आपका सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है दोस्तों, सेवा क्षेत्र का निर्माण होता है। सेवा क्षेत्र का निर्माण होता है किससे होता है? तो परिवहन सेवाओं द्वारा, संचार सेवाओं द्वारा, वाणिज्य सेवाओं द्वारा, इनमें से सभी। क्या हो जाएगा आंसर? डी नंबर, यानी इनमें सभी के द्वारा सेवा क्षेत्र का निर्माण होता है। अगला प्रश्न देखते हैं अठारह नंबर। अठारह प्रश्न है कि विकसित देशों की कार्यशील जनसंख्या का अधिकांश भाग कार्यरत है, है ना। कौन से देश की कह रहा है? तो विकसित देश की जो अधिकांश जनसंख्या है वो कार्यरत है। किस चीज़ में कार्यरत है? तो अठारह का आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी सेवा क्षेत्र में, है ना। सेवा क्षेत्र में ज़्यादा कार्यरत है विकसित देशों की जनसंख्या। आंसर हो गया आपका सी। अगला प्रश्न देखिए उन्नीस नंबर कि बिहार राज्य में बिहार राज्य में कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंक की संख्या कितनी है? देखिए आपको बिहार से भी आपको क्वेश्चन आना चाहिए, यानी जो भी आपको class ninth and tenth Bihar text book में दिया गया है वो आपको यहाँ पे क्वेश्चन बना करके लाया गया है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है BIHAR STET के लिए। तो 19 का आप जवाब दें कि बिहार राज्य में कार्यरत केंद्रीय सहकारी बैंक की संख्या कितनी है। तो 19 का क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका ए नंबर 25 है। केंद्रीय केंद्रीय राज्य में कार्यरत सहकारी बैंकों की संख्या कितना हो गया, 25, आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न देखिए 20 नंबर कि भारत में भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ? भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ? तो वो हुआ था 1904 ईस्वी में, है ना, 1904 ईस्वी में। आंसर हो गया आपका ए। नेक्स्ट प्रश्न है आपका 21, 21 प्रश्न है कि भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? तो कि, किसे कहा जाता है भारत की वित्तीय राजधानी? तो वो है आपका मुंबई, है ना। मुंबई को क्या कहा जाता है? वित्तीय राजधानी। आंसर हो गया ए। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार आपको एग्जाम में पूछे गए, दूसरे भी एग्जामों में पूछे जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न है आपका 22 नंबर कि भारत की आर्थिक व्यवस्था कैसी है? भारत की जो आर्थिक व्यवस्था है वो कैसी है? तो वो है आपका मिश्रित, है ना। भारत की आर्थिक व्यवस्था कैसी है? तो मिश्रित आर्थिक व्यवस्था है। आंसर हो गया आपका सी। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री प्रश्न है दोस्तों कि सहकारिता प्रांतीय सरकारों का हस्तांतरित विषय कब बनी, है ना। तो हस्तांतरित विषय कब बनी? 23 का आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, 1919 ईस्वी में सहकारिता प्रांतीय सरकारों का हस्तांतरित विषय बनी। आंसर हो गया क्या? बी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं 24, भारत में अभी कार्यरत क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की संख्या कितनी है? तो भारत में अभी टोटल कितने क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कार्यरत हैं? तो वो है 196। आंसर क्या हो गया? बी, है ना, 196। चलिए अगला प्रश्न है आपका 25 कि भारत की सबसे बड़ी, भारत की सबसे बड़ी म्यूचुअल, है ना, म्यूचुअल फंड संस्था क्या है? म्यूचुअल देखिए दो बार लिखा गया है, म्यूचुअल फंड संस्था कौन सी है भारत की सबसे बड़ी? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा 25 का डी नंबर, यानी यूटीआई। यूटीआई का फुल फॉर्म आपको याद रखना चाहिए, तो यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया। क्या हो गया? Unit trust, unit trust of India, ठीक है। तो पूरा इसका फुल फॉर्म भी याद रखें, कभी-कभी फुल फॉर्म भी दे दिया जाता है, है ना। चलिए और एस बी आई का फुल फॉर्म जानते ही हैं, State Bank of India. L I C का फुल फॉर्म जानते हैं, लाइफ इंश्योरेंस। और जी आई सी का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, गारंटेड इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट। तो सभी का फुल फॉर्म याद रखें और उसके बारे में जानकारी रखें। तो सबसे बड़ी म्यूचुअल फंड कौन सी हो गई आपका यूटीआई, आंसर हो गया आपका डी। चलिए अगला प्रश्न है 26 नंबर। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करें दोस्तों, और कमेंट लास्ट में आपको बार बार बोल रहा हूँ कि लास्ट में कमेंट जरूर करें, है ना। आपको वीडियो कैसा लगा, आप लोग इसमें क्या बदलाव चाहते हैं, क्या चेंजिंग चाहते हैं, है ना, कितना कितना आप लोग का मार्क्स आया, आप लोग जरूर जरूर बताइए। चलिए 26 है कि भारत में स्टॉक एक्सचेंज का नियमन कौन करता है, है ना। भारत में जो स्टॉक एक्सचेंज है इसका नियमन कौन करता है, तो आंसर हो जाएगा आपका 26 का सेबी। अब देखिए सेबी आया तो सेबी के बारे में आपको जानकारी थोड़ा बहुत होनी चाहिए कि सेबी का फुल फॉर्म क्या होता है। सबसे पहले फुल फॉर्म पूछा जाता है तो आप याद कर ले, Securities and Exchange Board of India, Securities and Exchange Board of India. SEBI की स्थापना बार बार आपको एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों, है ना, आप नोट कर ले 12 अप्रैल, है ना, 12 अप्रैल 1988 ईस्वी की सेबी की स्थापना हुई थी। तो इतना आप याद रखें इसका फुल फॉर्म और इसका स्थापना। अब देखिए यहाँ दिया गया है आरबीआई, ए नंबर ऑप्शन है आरबीआई। आरबीआई से हमेशा आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आरबीआई का फुल फॉर्म तो आपको पता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना कब हुई थी, है ना, हमेशा बार बार आपको स्थापना पूछा जाता है। तो इसकी स्थापना हुई थी एक अप्रैल, एक अप्रैल 1935 ईस्वी को, है ना। एक्ट कौन से एक्ट के तहत हुआ था, तो 1934 के एक्ट के तहत 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुआ था, है ना। इसका मुख्यालय आपको पूछा जाता है तो मुख्यालय कहाँ है, तो मुंबई में इसका मुख्यालय है। और इसका राष्ट्रीयकरण कब किया गया आरबीआई का, तो उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को इसका राष्ट्रीयकरण किया गया। अभी आई, अभी वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है, तो ये आपको पूछा जाएगा। तो आरबीआई का भी गवर्नर कौन है, तो शक्तिकांत दास। कौन है, शक्ति, शक्तिकांत दास है ना, शक्तिकांत दास। और ये कैवें नंबर के गवर्नर हैं, तो 25वें नंबर के गवर्नर हैं। तो ये पूरी बातें आप याद रखिए जो आरबीआई से हमेशा आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है 27, भारत में कागजी नोट मुद्रा को जारी करने का पूर्ण अधिकार किसके पास है? जो कागजी नोट मुद्रा जारी किया जाता है इसका पूर्ण अधिकार किसके पास है? तो आपका 27 का क्या हो जाएगा, 27 का हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी रिजर्व बैंक का ही ये काम है कि कागजी नोट जो नोट होता है उसको जारी करने का। तो आंसर हो गया आपका सी। आरबीआई के बारे में अभी आपको बता दिए हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका 28 नंबर।
भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो ये भी मैं अभी आपको बताया कि रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया, तो उन्नीस सौ उनचास ईस्वी। देखिए यहाँ गलत से सात आ गया है, इसका क्या हो जाएगा आंसर? उन्नीस सौ उनचास। आंसर हो गया आपका डी नंबर, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में किया गया। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं आपका ट्वेंटी नाइन नंबर, साख का क्या अर्थ होता है? तो साख का अर्थ क्या होता है? प्रतिज्ञा पत्र होता है। क्या होता है? प्रतिज्ञा पत्र साख का अर्थ होता है, तो ये आप याद रखें, ठीक है। आंसर हो गया आपका सी। अगला प्रश्न है आपका थर्टी नंबर, तीस नंबर प्रश्न है कि विनिमय की प्रारंभिक अवस्था में व्यापार किस पर आधारित था, है ना। विनिमय की जो प्रारंभिक अवस्था था, जो स्टार्टिंग में जो इसका व्यापार किस पे आधारित था, तो थर्टी का आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी वस्तु विनिमय पे आधारित था। स्टार्टिंग में तो पैसा था नहीं, तो उस समय आप वस्तु देते थे और वस्तु आपको मिल जाता था, तो वस्तु विनिमय था प्रारंभिक अवस्था में। आंसर क्या हो गया आपका ए नंबर, यानी आदि मानव के काल में, है ना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं थर्टी वन। थर्टी वन है कि प्राचीन काल में किस धातु का मुद्रा के रूप में सर्वाधिक प्रयोग हुआ? तो किस धातु का सबसे ज़्यादा प्रयोग हुआ मुद्रा के रूप में? तो आपका क्या हो जाएगा थर्टी वन का दोस्तों डी नंबर, यानी चांदी और सोना का सबसे अधिक प्रयोग हुआ था। आंसर क्या हो गया? डी। अगला प्रश्न है थर्टी टू कि मुद्रा का प्राचीनतम रूप है। मुद्रा का जो प्राचीनतम रूप है वो क्या है? तो वस्तु मुद्रा, है ना। मुद्रा का प्राचीनतम रूप हो गया वस्तु मुद्रा, क्योंकि उस समय वस्तु को ही मुद्रा माना जाता था। तो क्या हो गया इसका आंसर? सी। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी थ्री, हमारे देश में किस मुद्रा को वैधानिक मान्यता प्राप्त है? वो कौन सी मुद्रा है जिसको वैधानिक मुद्रा प्राप्त मान्यता प्राप्त है? तो थर्टी थ्री का आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी पत्र मुद्रा। आंसर हो गया सी। अगला प्रश्न देखिए thirty four, thirty four number question, मुद्रा का प्राथमिक कार्य क्या है? तो मुद्रा का जो प्राथमिक कार्य है वो क्या है? विनिमय का माध्यम। सबसे जो पहला कार्य इसका है विनिमय, मतलब खरीद बिक्री का माध्यम। जब तक मुद्रा नहीं रहेगा तब तक आप नहीं खरीद सकते हैं और नहीं बेच सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो गया आपका ए नंबर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए थर्टी फाइव, राष्ट्रीय आय का क्या अर्थ है? राष्ट्रीय आय का क्या अर्थ है? तो डी नंबर आंसर हो जाएगा आपका उत्पाद के साधनों की आय। आंसर हो गया आपका डी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं थर्टी सिक्स, राष्ट्रीय आय का सृजन होता है। राष्ट्रीय आय का सृजन होता है तो किस क्रिया से होता है? तो उत्पादक क्रियाओं द्वारा होता है राष्ट्रीय आय का सृजन। आंसर क्या हो गया दोस्तों? डी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न है आपका थर्टी सेवन, और थर्टी सेवन नंबर प्रश्न है कि राष्ट्रीय आय में सम्मिलित रहती है। राष्ट्रीय आय में क्या क्या सम्मिलित रहती है? तो ए है ऑप्शन घरेलू उद्योगों की आय और बी है विदेशों से प्राप्त आय। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका सी नंबर, ए और बी दोनों। आंसर हो गया आपका सी। नेक्स्ट प्रश्न है आपका थर्टी एट, भारत की राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान किसने लगाया था? सर्वप्रथम, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ना, सर्वप्रथम अनुमान किसने लगाया था भारत के राष्ट्रीय आय का? तो क्या हो जाएगा, 38 का आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों डी नंबर, दादा भाई नौरोजी। ये क्वेश्चन जो है आपको सभी एग्जामों में बहुत बार पूछा गया है, है ना। तो क्या हो गया इसका आंसर, डी नंबर। अगला प्रश्न है देखिए 39, 2012-13 में भारत की प्रति व्यक्ति औसत आय क्या थी? तो 12-13 में जो भारत की प्रति व्यक्ति औसत आय था वो था आपका अड़सठ हजार सात सौ संतावन रुपया। आंसर क्या हो गया, डी। अगला प्रश्न देखते हैं 40 नंबर कि दादा भाई नौरोजी के अनुसार 1968 में भारत की प्रति व्यक्ति आय कितना थी? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, है ना। जो दो ये क्वेश्चन कर रहा है कि दादा भाई नौरोजी 1968 मतलब दादा भाई नौरोजी के अनुसार 1968 में भारत की प्रति व्यक्ति आय कितना था, वो था दोस्तों आपका 20 रुपया। मात्र कितना था, 20 रुपया था। किसके अनुसार? दादा भाई नौरोजी के अनुसार। कब का? तो 1968 का, है ना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं 41 नंबर प्रश्न, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना की अवधि कौन सी है? तो पहली पंचवर्षीय योजना की जो अवधि है वो है आपका 1951 से लेकर के 1956 ईस्वी, है ना। और इसका पूरा डेट याद रखिए तो 8 दिसंबर को शुरू हुआ था, 8 दिसंबर 1951 से 1956 ईस्वी तक। कौन किए थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किए थे। देखिए प्रथम पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य क्या था, ये आपको एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना का जो लक्ष्य था वो था दोस्तों आपका कृषि, है ना। क्या था? कृषि। तो याद रखिएगा प्रथम पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य कृषि था। इसका आंसर क्या हो गया आपका, बी नंबर। अगला प्रश्न देखते हैं 42, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ना। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? तो आपका 42 का आंसर हो जाएगा सी नंबर, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। कब किया गया था? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। और जो राष्ट्रीय विकास परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। ये भी बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है कि राष्ट्रीय विकास परिषद जो है इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। आंसर क्या हो गया आपका, सी। अगला प्रश्न देखिए 43 नंबर कि अर्थशास्त्र में भूमि शब्द का क्या अर्थ है? अर्थशास्त्र में भूमि शब्द का क्या अर्थ होता है? तो ऑप्शन ए है कि भूमि की ऊपरी सतह, बी है खनिज संपदा और सी है जंगल। तो ये तीनों होता है भूमि का शाब्दिक अर्थ। आंसर क्या हो गया दोस्तों, डी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए 44, उत्पादन के साधनों में कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो उत्पादन के साधन में सबसे महत्वपूर्ण जो है आपका वो है श्रम। कौन महत्वपूर्ण है? श्रम। तो आंसर क्या हो गया आपका? बी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए 45 कि निम्न में कौन अचल पूंजी है? कौन अचल पूंजी है? तो 45 का क्या हो जाएगा आपका? ए नंबर, कारखाने का भवन जो है ये हमारा अचल पूंजी के अंतर्गत आता है। तो आंसर क्या हो गया आपका? ए। अगला प्रश्न है 46, उत्पादन का अर्थ क्या है? तो उत्पादन का अर्थ क्या है? 46 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी नंबर, यानी उपभोग उपयोगिता का सृजन। उत्पादन का अर्थ होता है उपयोगिता का सृजन। आंसर क्या हो गया? बी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए 47 नंबर, 47 प्रश्न है दोस्तों कि 2001 की जनगणना के अनुसार भारतवासियों की औसत आयु कितनी है? बहुत बहुत आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की औसत आयु कितनी है? तो आयु जो औसत है वो है 63.8। आंसर क्या हो गया आपका? सी नंबर, यानी 63.8 वर्ष वार्षिक, मतलब क्या है, औसत आयु है, मतलब एक व्यक्ति इतना दिन तक जिएगा, है ना। तो 2001 के अनुसार था ये। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं आपका 48 नंबर, 48 है कि 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की साक्षरता दर कितनी है? तो बिहार की जो साक्षरता दर है वो है आपका ए नंबर 63.8। ये भी आपका बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है। तो क्या हो जाएगा इसका? ए नंबर 63.18 बिहार की जन मतलब साक्षरता दर है 2001 के जनगणना के अनुसार। क्या हो गया आंसर? ए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए 49 नंबर कि बिहार की जनसंख्या घनत्व कितनी है? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ना। बिहार की जनसंख्या घनत्व कितनी है, बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है। तो ये हो जाएगा आपको 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो ये प्रति वर्ग किलोमीटर आपको हमेशा याद रखना है। इसका मतलब क्या होता है कि जैसे एक किलोमीटर, इधर भी एक किलोमीटर, इधर भी एक, इधर भी एक, है ना, ये वर्ग है तो चारों साइड एक किलोमीटर, मतलब प्रति वर्ग किलोमीटर, मतलब इतना क्षेत्र में जितने लोग निवास करते हैं। तो बिहार में कितने निवास करते हैं? तो 1106। और ये जो है 1106 ये भारत में सबसे अधिक है। तो ये भी बात याद रखिए कि सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व कहाँ है? बिहार में है। कितना है? तो 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। आंसर क्या होगा दोस्तों आपका? बी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं और आज का लास्ट प्रश्न। और दोस्तों आप लोग लास्ट में जरूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, आप लोग को कैसा लगा, आप लोग कितना मार्क्स आया है ना। और अभी तक लाइक नहीं किए तो लाइक कर दे, और सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दे, और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। चलिए लास्ट प्रश्न का आप लोग जवाब दे दे कि बिहार के किस जिले में जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक है, है ना। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि बिहार का आपका BIHAR STET होने वाला है, तो बिहार का बिहार से संबंधित आपके प्रश्न जरूर आएगा, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक कहाँ है बिहार में, तो वो है आपका शिवहर। देखिए बहुत सारे लड़का आपको मारेगा गया पटना, है ना, लेकिन नहीं, क्या है, शिवहर इसका सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व है। तो आंसर क्या हो गया आपका, ए नंबर। ठीक है दोस्तों, तो ये था आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 प्रश्न क्लास 9th and class 10th से BIHAR TEXT BOOK। दोस्तों आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा नीचे कमेंट करके, और कितना कितना आप लोग मार्क्स आया। ये दोस्तों हमारा चैनल नेम है, तो अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें दोस्तों। और ये हमारा teligram channel है जहाँ से आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, है ना। और ये देखिए हमारा Facebook page है, फेसबुक पे भी आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराया जाता है, तो आप Facebook page से लाइक करें, इससे जुड़े, इस पे और भी आपको पोस्ट मिलेगा, है ना, बहुत अच्छे अच्छे, ताकि आपका तैयारी पूरा हो सके। तो दोस्तों फिर कल मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोग अच्छे से तैयारी करते रहें। जय हिंद, जय भारत।